हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल हैस्थ की दुनिया में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे मुहासे या पिंपल्स की समस्या के बारे में कि इन घरेलू उपायों को अपना कर आप इन से निजात पा सकते हैं अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पे जाकर उसको क्लिक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो को अपडेट जल्दी से जल्दी मिल सके और आप और भी हैल्स के टॉपिक पर जानकारी पा सके आपको ये वीडियो एंड तक देखनी होगी ताकि आप इस वीडियो का पूरा फ़ादा उठा सके मुहास्य या पिंपल्स की समस्या से काफी लोग परशान रहते हैं ये समस्या आइली स्कीन या तेली तच्चे वाले लोगों को जादा पाई जाती है दूसरी तच्चा के लोगों को भी ये समस्या हो सकती है ये समस्या जदतर किशोर अवस्ता में शुरू होना सोभाविक है जब हम घर से बाहर निकलते हैं तो धूल मीट्री प्रदूशन की वज़ा से भी तच्चा जदा तेली हो जाती है जिससे पिंपल्स होने की संभावना बढ़ जाती है कई बार मेकप उतपादों में शामिल रसाइनों को ठीक से साफ ना करने के कारण भी मुहासे होते हैं सभी मेकप को रात को अच्छी तरह से उतार के साफ करना चाहिए मुहासे तच्चा में होने वाली एक प्रकार की सूजन है जो जब होती है जब तच्चा की तेली ग्रंथिया बैक्टीरिया से ग्रस्थ हो जाती है आज कल सब अपनी अपीरेंस को लेकर बहुत सजग होते हैं कोई नहीं चाता कि मुहासे उनकी खुबसूरती को खराब करें बेदाग चैरा सब को अपने और अकरशित करता है आए इस वीडियो हम जानते हैं कुछ अचान से घरलू को पाए जिनको अपना कर आप अपनी तुचा को बेदाग और मुहासों से रहित बना सकते हैं मुहासों का इलाज करें घर पर भरफ से आप इसे असानी से फ्रीज से प्राप्त कर सकते हैं अगर आप मुहासों या पिंपल से छुटकारा पाना चाते हैं तो बरफ के कुछ तुकड़े लें, इसे अपने मुहासों पर लगाएं इससे आपके मुहासों वाले भाग में रक्त का संचार तेज होता है आप बरफ के तुकड़ों को कपड़े में लपेट कर मुहासों पर लगा सकते हैं अगर आपको इस प्रक्रिया में ठंडा मैसूस होता है तो कुछ देर रुक कर दुबारे इस प्रक्रिया को शुरू करें मुहासो का इलाज शहद से शहद से आप मुहासो का इलाज कर सकते हैं, मुहासे दूर बगा सकते हैं यह एक बहतरीन उत्पाद है जो पिंपल्स पर तुरंट असर करता है शहर में रूई के फाहिर डुबोकर मुहासों या पिंपल्स वाले तचा पर लगाएं इसे आदे गंडे तक रखें और धोलें अगर इसे गुन-गुना पानी से धोया जाए तो असर जादा होता है मुहासों के लिए उपचार नीम्बू स्वंदर्य एवन स्वास्टे को बरकरार रखने में नीम्बू आपकी काफी मदद करता है क्योंकि नीम्बू में विटामिन C की काफी मात्रा होती है अता इसे मुहासे जल्दी सूपते हैं नीम्बू का रस निकालने के लिए केवल ताजे नीम्बू का ही प्रयोप करें बोतल में बंद नीम्बू के रस से कैमिकल प्रदार्थ होते हैं जो तचा के लिए हाने कारक होते हैं मुहासनों का इलाज और मुहासन से चुटकारा पाने के लिए ये घरेली उपाय नियमित अपनाना सरल, सुरक्षित और प्रभाफ कारी है अगर आप भी मुहासन से रहित एक बेदाक चैरा पाना चाते हैं तो उपर बताये गए उपायों को अपना कर आप भी एक बेदाक चैरा पा सकते हैं जिससे आपकी खुबसूरती और बढ़ेगी अगर आपको एक वीडियो हमारी पसंद आई है तो फिर इसे लाइक करें इसे शेर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सिब्सक्राइब करें धन्यवाद